Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Madhubala swami मेरे ब्लॉग में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हो आप सब? I hope आप सब ठीक हो गए और मैं भी जो है बहुत ही अच्छी हूँ। जैसा कि आपने इससे पहले वाले ब्लॉग में देखा था कि बस मैं तैयार हो गई थी और मैं नीचे जो है जाने वाली थी। बस मैं नीचे जाके सिखा के आ गई थी और उसके बाद में जो है मैंने मेरे छोटे वाले बेटे को वो जो है पढ़ रहा था तो उसको बिस्किट और दूध बना के दिया था और मैंने चाय पी थी। और उसके बाद में और यहाँ पर जो है पापा जी को भूख लग रही थी। वैसे तो मैं नाश्ता देने ही वाली थी, पर पापा जी ने आवाज़ लगा के बोला बेटा भूख लग रही, कुछ लिया। तो मैं नमकीन मठरी, मीठी नमकीन और केला और बिस्किट और शरबत बादाम वाला वो मैंने दे दिया। और बस ये इतने सारे बर्तन मुझे जमाने थे तो बस बर्तन जमाऊंगी मैं। और लहसुन मुझे छीलना है, पेस्ट बनाना है, शाम को तैयारी करनी है। जैसा कि मैंने बताया था जेठ जी मेरे आए हुए हैं, बड़े वाले भाई साहब, तो बस जो है उनको फीवर हो गया था तो वो आज रात को यहीं रुकेंगे। तो बस यहाँ पर हल्दी नमक डाल के मैंने मिक्स दाल को जो है चढ़ा दिया और बस दो सीटी आने तक मैं जो है इसकी दो सीटी ले लूँगी ताकि अच्छे से मैश हो जाए। और बस यहाँ पर मैं जो है बर्तन जमाने में लग गई अपने। और गाइस अगर मेरा ब्लॉग आपको अच्छा लगता हो तो प्लीज़ आप लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट्स भी कीजिएगा। और अगर मेरे जो है आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कीजिएगा ताकि लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। आप मुझे फेसबुक के पेज, इंस्टा और ट्विटर पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। और बस यहाँ पर जो है आ, मैं जो है चाय बना रही हूँ, क्योंकि आ, जैसा कि मैंने बोला कि बस मैंने दाल चढ़ा दी थी और मैंने जो है चाय बना के पी, तो बस मैं चाय चढ़ा रही हूँ। और यहाँ पर दाल भी मैंने चढ़ा दी। तो गाइस चाय जब मैं बनाती हूँ दिन की तो बस उसी टाइम पर जो है मैं दाल वाल उबाल लेती हूँ। और अगर मैं दाल नहीं बनाती हूँ तो मेरा जो है बड़ा वाला बेटा और छोटा वाला बेटा दोनों नाराज़ हो जाते हैं और बस मुझे दाल ही बनानी पड़ती शाम को। तो वेराइटी चेंज करती रहती हूँ दाल की और बनाती हूँ। और और गाइस जैसा कि आप जानते हो कि मैं 2012 के पहले से जो है आ, सभी क्लासेस मेरे यहाँ पे निशुल्क चलती है। जैसे कि palour, मेहन्दी और हैंडीक्राफ्ट के 100 आइटम जो है मैं वो बिल्कुल निशुल्क जो है आ, सिखाती हूँ। और मैं जो है यहाँ पर सिलाई भी जो है स्टार्ट करी है मैंने सिखाना, तो अभी दो मशीन से करी है। मैं चाहती हूँ कि आने वाले टाइम में मैं जो है कंप्यूटर कोर्स भी जो है फ्री कराऊँ और सिलाई मशीन को भी आगे और बढ़ाऊँ, यानी दो से पाँच, पाँच से सात में करूँ। और करीबन 900 लड़कियां मैं palour का कोर्स मेरे यहाँ से सीख कर जा चुकी है और 900 ही जो है मेहन्दी की लड़कियां सीख कर जा चुकी है। और साढ़े तीन सौ के लगभग मैंने फ्री के बच्चे पढ़ाए। और बड़े बड़े घरों से जो है लेडीज़ जिनको कि हिंदी पढ़ना नहीं आता है उनको भी मैंने फ्री में जो है आ, कोर्स कराया है, पढ़ाया है। और आ, और केम्प लगाती हूँ हर गर्मी की छुट्टी में, तो उसमें 100 आइटम भी मैं सिखाती हूँ। और जैसा कि आप सभी जानते हो कि मैं नारी शक्ति के लिए भी मैं सेलेक्ट हुई हूँ। तो गाइस इसी तरीके से आपका प्यार जो है और आपका सपोर्ट मुझे जो है देते रहिएगा, ऐसा ही प्यार मुझे देते रहिएगा, सपोर्ट देते रहिएगा, ताकि मैं और सभी लड़कियों को इसी तरीके से आत्मनिर्भर जो है मैं बनाती रहूँ। और बस यहाँ पर जो है मैं सब्जी वब्जी, क्योंकि चाय मेरी उबल रही थी, क्योंकि चाय अगर अदरक पहले ही डाल देते तो मेरी चाय जो है फट जाती है, तो मैं अक्सर जो है चाय उबल जाती है उसके बाद मैं अदरक डालती हूँ और फिर उबाल लेती हूँ। और तो बस यहाँ मैंने जो है लौकी छीलूँगी, आलू वालू और टमाटर वमाटर मैंने छील के कट कर लिया। और यहाँ पर विमला जो है फली लेके आई है और जो है दूध लेने गई थी वो, तो ये यहाँ पर जो है करेला लेके आई है, सब्जियाँ लेके आई है। उसको बहुत मना करती हूँ मैं, लेकिन वो जो है ये काम करती है, क्योंकि अभी बड़े वाला बेटे के जो है एग्ज़ाम की तैयारी कर रहा है, नहीं तो मेरा बड़ा वाला बेटा ही जो है सब्जियाँ और दूध लेके आता है, लेकिन अभी उसके एग्ज़ाम है तो विमला मानती नहीं है। मैंने जैसा कि वादा किया था कि मैं आपसे उसकी बात कराऊंगी, पर वो ऐसे बोल रही है मैम मैं बात करके क्या करूँगी। जैसा कि कई लोग सोचते होंगे कि ये मतलब मैंने एक दो बार जो है पुए बनवा लिए थे और जो है उसने एक दो दिन सब जो मेरा जब तबीयत ख़राब हुई थी तो उसने चपाती भी सेकी थी, तो सभी ऐसे सोचते होंगे कि ये उसी से काम करवाती है। तो विमला बोल रही थी मैम बोलने वाले बोलते रहते हैं, क्या आप मुझे बेटी नहीं समझते हो, क्या एक बेटी घर में काम नहीं कर सकती है? तो मैं तो मेरे घर में बहुत काम करती हूँ और आप तो मुझे जो है बेटी की तरह प्यार करते हो और बेटी की तरह ही आप मुझे पढ़ाते लिखाते हो, इतना सब कुछ मेरे लिए करते हो कि तो क्या मैं थोड़ा सा आपके लिए नहीं कर सकती हूँ क्या? और बोलने वाले बोलते रहते हैं, आप उनको बोलने दीजिए, उनकी बातों पे ध्यान मत दीजिए। और आपकी जब तबीयत ख़राब होती है तो चाहे आप मुझसे यहाँ पर घर में कुछ मत करवाइए, लेकिन मैं दूध तो ला के दे ही सकती हूँ। तो फर्स्ट उसी से जो है मैंने दूध मंगवाया था और अभी जो है चार पाँच दिन तक वही दूध ला के दे रही है। बस यहाँ पर मैंने बाटी का आटा लगा लिया, क्योंकि मैं बाटी जो है इसमें मोयन डाल दिया, नमक डाल दिया और सिंपल बाटी आज मैं बना रही हूँ। तो बस गैस पे मैंने जो है ओवन भी चढ़ा दिया और इधर दाल मेरी हो गई थी और बाटियाँ भी घड़ के मैंने डाल दी थी, क्योंकि अगर मैं जो है बाटियों को बनाते हुए वीडियो जो है शूट करती तो बहुत ही लंबा जो है व्लॉग हो जाता। तो यहाँ पर ये इतनी सारी मेरी बाटियाँ और इधर मैं दाल छोंकने की तैयारी और सब्जी छोंकने की तैयारी करने लग गई। तो बस तेल मैंने डाल दिया, राई ज़ीरा डाल दिया और लहसुन डाल दिया खूब सारा, और जो है मेरी लौकी और गोभी और आलू मैंने डाल दिया। आलू इसलिए डाले ताकि छोटा वाला बेटा भी जो है ये सब्जी खा ले, और लौकी जो है वैसे भी स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, तो आ, मैं लौकी बहुत ज़्यादा खाती हूँ।
और इसमें मैंने गोभी के टुकड़े डाल दिए क्योंकि गो आ, मैंने सोचा भाई साहब सोचेंगे कि कल ही तो इन्होंने लौकी <laughs> और आलू बनाए थे, आज फिर से बना लिए, तो इसलिए मैंने उसमें गोभी भी मिला दी। और यहाँ पर मेरे सूखे मसाले डाल दिए मैंने, मिर्ची, हल्दी और धनिया और नमक। और बस अब इसको मैं ढक के पका लूँगी और ढक्कन के ऊपर मैं थोड़ा सा पानी डाल दूँगी ताकि जो है सब्जी चिपकेगी नहीं और अच्छे से सॉफ्ट बनेगी। और टमाटर मैंने डाल दिए यहाँ पर और बस अच्छे से हिला के और जो है अब मैं ढक के पका लूँगी। उधर मेरी बाटियाँ हो ही रही थी। आ, पहले तो मैंने उसको गैस तेज करके पहले ओवन को गर्म कर लिया था और फिर मैंने बाटियाँ रखी, नहीं तो आ, कम गैस पे रखते हैं तो बाटियाँ चिपक जाती है। और बस उनको उल्टा सीधा करके कर दिया था और फिर मैं ढक के पका लूँगी उसको बाटियों को, क्योंकि हम लोग जो है बहुत ही कड़क कड़क बाटियाँ खाते हैं। आ, मतलब जब डाढ़ और दांत के बीच में जब बाटी आती है वो कुड़ कुड़ बोलनी चाहिए, जैसे कि चना बोलता है, बस वैसी बाटी हम खाते हैं। यहाँ दाल मेरी अच्छे से मैश हो गई थी और बस छोंका लगाऊंगी मैं दाल का। सब्जी मेरी हो ही रही थी इतनी देर में मैंने सोचा कि चलो ककड़ी छील लेती हूँ मैं। और बस ककड़ी और प्याज और जो है लेमन ले लेंगे, अचार पापड़ ये हो जाएगा, नमकीन दे दूँगी। तो बस आज का डिनर हमारा यही होगा। और यहाँ पर मैं सब्जी चेक करती जा रही हूँ। और बस गाइज please आप लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा, मुझे Support कीजिएगा। बहुत सी लड़कियों की आपको जो है दुआएं लगेगी और लड़कियां आत्मनिर्भर बनेगी। और जो है इनके माँ बाप बहुत ही गरीब परिवार से, गांव से आके यहाँ पर बसे हैं और अपना पेट पालने के लिए मजदूरी करते हैं। दो वक्त का जो है खाना भी नसीब नहीं होता है। और जयपुर जैसे शहर में, सभी शहरों में वैसे तो महंगाई तो सभी जगह बढ़ रही है, और जो है अपना दो वक्त का ये लोग जो है चीनी, चाय पत्ती और बता दूँ तेल, आटा वगैरह रोज़ का डेली का खरीद खरीद के और ये लोग खाना वाना बनाते हैं। और जो है इनके घरों में जो है घी भी चोपड़े नहीं जाता, मतलब चपाती को जो है कोरी ही खाते हैं। खा और कई घरों में तो चपातियाँ बनती ही नहीं हैं, भूखे ही सोना पड़ता है। तो ये आत्मनिर्भर बन जाएगी तो कल को जो है ये पढ़ा तो सकते नहीं है इनके मम्मी पापा, और ये लोग जो है मजदूरी करते हैं और अपने में जो है पढ़ा तो सकते नहीं है, लेकिन ये किसी किसी चीज़ में आत्मनिर्भर हो जाएगी तो किसी अन्य palour में जाके ये जॉब कर सकती है और मेहन्दी को व्यवसाय के रूप में जो है अपना सकती है, सिलाई कर सकती है। क्योंकि आजकल जो है ढाई सौ रुपये से जो है सिलाई की जो है रेट स्टार्ट है ब्लाउज की। और, और मैं ब्लाउज पहनती कम हूँ, साड़ी तो मुझे इतना अभी पता नहीं है, लेकिन ये सिलाई भी कर सकती है और ट्यूशन भी पढ़ा सकती है, हैंडीक्राफ्ट के आइटम भी बना के ये सेल कर सकती है, एग्जीबिशन में सेल कर सकती है। तो प्लीज़ गाइज आप मुझे Support कीजिएगा ताकि जो है ये लड़कियां आत्मनिर्भर बन सके।
और यहाँ तक मेरे को जो है पहुँचाने के लिए और मुझे सपोर्ट करने के लिए भी आपका बहुत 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 तहे दिल से धन्यवाद। और बस ये देखिए यहाँ पर मैंने जो है तेल डाल दिया रा, और राई जीरा डाल के और मैंने तेज पत्ता और लाल मिर्ची डाली है और मैं हाय बाय कर रही हूँ आपको हाय कर रही हूँ। क्योंकि कैमरा थोड़ा ऊंचाई पे ले तो मैं दिखती हूँ क्योंकि मुझे फ्रंट कैमरा आज मैंने यूज़ करा है मुझे आता नहीं है फ्रंट कैमरा यूज़ करना तो आज मैंने करा है। तो देखिए मैं कितनी मोटी लग रही हूँ गाइस मेरी टमी निकल गई क्योंकि बारिश का मौसम है तो घूमना थोड़ा कम हो रहा है और मम्मी के यहाँ से आई हूँ तो बस मम्मी के लाड़ प्यार ने मुझे जो है मोटा बना दिया और ये देखिए जो है मेरी बहुत ही मोटी हो रही हूँ मैं और अब बस मैं एक्सरसाइज स्टार्ट करूँगी, वैसे तो मैं करती हूँ और जो है घूमती भी हूँ लेकिन अब थोड़ा ज़्यादा घूमूंगी। और ये देखिए यहाँ पर जो है मेरी सब्जी को चेक करती जा रही हूँ, बाटियाँ मेरी हो रही है और इधर जो है मैंने टमाटर में जो सूखे मसाले डाले थे तो बस मैं जो है वेट कर रही हूँ, दाल जो छोंका लगाया है मैंने कि वो जो है टमाटर सॉफ्ट हो जाए और वो तेल छोड़ दे तो बस मैं दाल डाल दूँ। तो सब्जी मेरी अभी हो नहीं बाकी है, मैं अभी थोड़ा और पानी डाल रही हूँ इसके ऊपर। पानी डालने से जो है सब्जी चिपकती नहीं है गाइज। और सॉरी, और यहाँ पर जो है आ, मेरे जो है टमाटर जो है सॉफ्ट हो गए थे और इधर मैंने गर्म पानी चढ़ा दिया थोड़ा सा केटली में। तो बस एक गैस पे बाटी हो रही है, एक पे पानी हो रहा है और एक पे सब्जी हो रही है, एक पे दाल हो रही है। तो पानी मेरे को इस कुकर में जो, क्योंकि गर्म पानी मिलाने से दाल का टेस्ट अच्छा आता है, दाल मेरी थोड़ी सूख गई थी और पानी सूख गया था तो बस मैंने गर्म पानी इसमें मिलाया है। ठंडा पानी मिलाते हैं तो दाल का टेस्ट जो है स्वाद बिगड़ जाता है। बस इसमें मैंने गर्म मसाला डाला क्योंकि रोज़मर्रा में गरम मसाला काम में नहीं लेती हूँ, लेकिन जो है भाई साहब आए हुए हैं, मेरे जेठ जी आए हुए हैं, तो उनको जो है गरम मसाले का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है, तो बस मैंने इसीलिए डाला है। मेरे दोनों ही जेठ जी को जो है गरम मसाले का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है और मैं दोनों जेठ जी और दोनों भाभी जी से अभी कभी आप लोगों को मिलवाऊंगी। जैसा कि मैंने बताया मैं वोट डालने गई थी तो भाभी जी वहाँ पर नहीं थी और जो छोटी वाली भाभी जी थी उनका ऑपरेशन हुआ था तो मैं उनसे मिलने गई थी, ख़ास तौर से तो मैं भाभी जी से ही मिलने गई थी, उनका ऑपरेशन हुआ था और फिर मैं वहीं की वहीं वोट भी डाल के आई थी। तो कभी जाऊंगी तो मैं ज़रूर मिलवाऊंगी और मेरी ननद जो है राखी पर आएगी तो मैं ज़रूर मिलवाऊंगी आपसे। और बस यहाँ पर जो है मैं बाटियाँ जो है पापा जी के लिए सर्व करने के लिए थाली, क्योंकि मैंने स्वामी जी को फ़ोन लगाया तो उन्होंने बोला कि अभी मैं कुछ काम कर रहा हूँ, थोड़ा लेट हो जाऊँगा, तुम लोग जो है खाना खा लो। तो बस मैं बाटी का घर घर निकाल रही हूँ और इनको अच्छे से फोड़ के और इसमें जो है घी डाल दूँगी सात आठ चम्मच, ताकि जो है थोड़ा गर्म है वो, इतनी देर में मैं मेरी जो सब्जियाँ वगैरह वो संभालने लग गई क्योंकि मेरे हाथ गर्म जो जल रहे थे। बस इसका अच्छे से चूरा करके मैश करके, क्योंकि पापा जी के दांत नहीं हैं तो बस वो इनको अच्छे से खा लेंगे। मैंने स्वामी जी को बोला कि आप एक बार और कोशिश करो, जो पापा जी के दांत रखे हुए हैं तो वो लगा ले तो वो जो है अच्छे से खाना खा लेंगे। लेकिन पापा जी ने मना कर दिया कि नहीं, ये दांत में नहीं लगा सकता। पता नहीं उनको क्या प्रॉब्लम है, शायद दर्द होता हो। तो बस यहाँ मैंने पापा जी की थाली सर्व कर दी। तो बस यही लौकी और गोभी और आलू की सब्जी और मैंने इसमें रख दी दाल और रख दी मैंने यहाँ पर बाटी एक्स्ट्रा में और जो है ये भिंडी की सब्जी रख दी सुबह वाली और बस रात में दूध दे दूँगी। और यहाँ पर ये मैश करी हुई बीच का जो घर घर है वो और ये सारी बाटी मैंने चुपड़ ली और ये हमारी बाटियाँ चुपड़ के तैयार है। हम इस तरह की दाल नहीं खाते गाइस कि जिसमें पानी अलग जा रहा हो और दाल अलग जा रही हो, बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। और बस यहाँ पर थोड़ा सा चूरा पड़ा था, एक दो बर्फ़ी के टुकड़े तो उनको मैंने जोड़ दिया और बर्फ़ी बना दी। एक जो छोटी सी बर्फ़ी बन गई, वैसे तो मेरी सारी बर्फ़ी ख़त्म हो गई थी। तो बस मैंने भाई साहब की जो आ चुके थे स्वामी जी और भाई साहब की थाली सर्व कर दी। तो यहाँ बर्फ़ी और जो है हाँ, मैंने बाटी रख दी और सैलेड को इस तरीके से डेकोरेट करा और मैंने जो है पापड़ रख दिया, दाल रख दी और सुबह की भिंडी की सब्ज़ी रख दी और लौकी की और जो है गोभी की सब्ज़ी रख दी और अचार मैंने रख दिया। तो बस आज का डिनर हमारा यही है और नमकीन रख दी थोड़ी सी, मिक्स नमकीन दो दिन से दे रही थी तो आज मैंने जो है बीकाजी की नमकीन, जो आलू वाली नमकीन होती है वो मैंने जो है वो रखी भाई साहब के, थोड़ी सी वैरायटी चेंज कर दी। तो बस ये मैंने जो है भाई साहब की जो है मैंने थाली सर्व कर दी। मेरे जो है ससुर जी और मेरे जो दोनों जेठ हैं और मेरी दोनों दीदियाँ बहुत ही अच्छी हैं। बड़ी दीदी ख़त्म हो गई लेकिन वो भी मेरी बहुत ही अच्छी दीदी थी और मेरा जो पूरा ससुराल पक्ष बहुत ही अच्छा है। और जो है पियर पक्ष में मेरे दोनों भाई साहब भैया से आप मिल ही चुके हो, भाभी से भी मैं मिलवाऊंगी। तो चलिए मिलेंगे अगले व्लॉग में। Thank you for watching, good night.